हेलो फ्रेंड, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। सो आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं इस Mixer के बारे में, जो कि Studio Master का Mixer होने वाला है। और ये Mixer है जो काफ़ी पुराना Mixer है Studio Master का, Diomond Siries का ये Mixer है। सो आप देख सकते हैं इसका मॉडल नेम जो कि Mixer का, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है Studio Master प्रोफेशनल और डायमंड 12.2 डिलक्स जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि कॉर्नर पे। सो अब हम बात करें इस Mixer के बारे में प्रॉपर, तो ये जो Mixer है 12 चैनल का Mixer है, यानी कि 12 माइक आप इस Mixer के साथ यूज कर सकते हैं, क्योंकि 12 माइक्रोफोन इसमें इन हो जाएंगे इस Mixer में। वैसे तो इसमें बहुत सारे माइक्रोफोन यूज कर सकते हैं आप, 20 भी कर सकते हैं और 24 भी कर सकते हैं। ये जो माइक्रोफोन का ये जो स्लॉट है, ये 3 पिन फीमेल जो आप देख रहे हैं, ये भी माइक में यूज कर सकते हैं। और ये जो लाइन है, ये आप टी आर एस माइक जो जैक होता है वो भी से भी आप यूज कर सकते हैं। बट इसके लिए जो क्या होता है, इस पर आप माइक ही यूज कर सकते हैं और इस नीचे वाला में आप पैड वगैरह या फिर गिटार वगैरह का इसमें आप दे सकते हैं, इस, इसके लिए यूज किया जाता है। सो बने रहे इस वीडियो में, और इस वीडियो में हम इस Mixer का प्राइस और अभी का रिसेंट का प्राइस और इस Mixer को कैसे बजाया जाता है, यानी कि कैसे ऑपरेट करें इस Mixer को, सो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। बने रहें और इस Mixer में क्या-क्या फीचर्स है, क्या-क्या है, सो बने रहे इस वीडियो में। तो आप देख सकते हैं इस Mixer का लुक कुछ इस प्रकार का ये Mixer दिखता है, यानी कि सामने से। सो आप देख सकते हैं इस Mixer का लुक। और ये जो आप नॉब देख रहे हैं, ये ओरिजिनल नॉब नहीं है, इसका ओरिजिनल नॉब ये है, यानी कि ये जो फेडर आप देख रहे हैं ये इसका ओरिजिनल है, जो कि काफ़ी पुराना हो गया है। और ये जो है इसका प्लास्टिक फेडर, ये जो ये जो फेडर है इसका ख़राब हो गया था, तो उसके बदले ये आया था। और ये जो फेडर बदला और ये जो फेडर मतलब चेंज हुआ, तो उसके बाद से इसमें क्या होता है, ये आप देखिए इसका कुछ इस टाइप सा होता है। और ये जो है इसका डुप्लीकेट फेडर लगा हुआ है, यानी कि डुप्लीकेट नहीं बोल सकते हैं, ये है ओरिजिनल ही बट कॉपी है, यानी कि ओरिजिनल सिर्फ कंपनी के साथ ही मिलता है हम लोग को प्रोडक्ट। ये जो आप जितना भी नॉब देख रहे हैं ये ये सब जो है ओरिजिनल यूज किया गया है। लेकिन अगर आप इसमें से कोई एक नॉब ख़राब हो गया, यानी कि ये जो फेडर है ख़राब हो गया, तो आपको यही ओरिजिनल ही फेडर मिलेंगे, बट उसका कॉपी मिलेगा आपको मार्केट में, ओरिजिनल कंपनी के जैसा आपको नहीं मिल सकता है फिर दोबारा में। सो उसी में ये जो फेडर बदलाया था, तो इसके साथ जो है ये नॉब जो है इसमें परफेक्ट नहीं हो रहा था, यानी कि ये जो नॉब है इसका प्लास्टिक, ये आपको दिखाने का कुछ कोशिश करते हैं हम। ये जो आप देख रहे हैं इसका, ये इसमें जो है नहीं हो रहा था इसका, ये जो आप देख सकते हैं, देखिए इसमें कुछ इस टाइप सा है, यानी कि फिट नहीं हो रहा था। तो उसके बदले ये जो ब्लैक का फेडर देख रहे हैं, ये इस टाइप का फेडर आता है। सो इसका कीमत कुछ ज़्यादा नहीं है मार्केट में, पाँच रुपये या फिर छः रुपये के आसपास ये आपको प्लास्टिक फेडर जो है एक पीस देखने को मिल जाएंगे। सो इसमें जो है यही फेडर लगाया गया है। सो कुछ इस टाइप सा ये ऐसे लगता है। और ये जो ओल्ड फेडर है इसका, इसका ये परफेक्ट है।
सो, इस टाइप सा। सो, आप देख सकते हैं इसका। सो, चलिए अब हम बात करते हैं इस Mixer के ऑक्स एंड या फिर रिटर्न ये सब जो ये छः जो आउटपुट है इसके कौन कौन से क्या काम आते हैं। सो, आप ये जो फर्स्ट देख रहे हैं लेफ्ट राइट ये हो गया एम्पलीफायर से आपका जो आएगा आउटपुट ये एक राइट में होगा और एक एल में होगा यानी कि लेफ्ट और राइट। और इस दोनों का जो फेडर है ये रहा जो कि आप देख सकते हैं राइट का फेडर है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आर लिखा हुआ है जो कि आप देख सकते हैं आर छोटा अक्षर में लिखा हुआ है। और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे एल लिखा गया छोटा अक्षर में, ये आप देख सकते हैं जो कि लेफ्ट राइट इसका फेडर है। और ये यानी कि ये दोनों का यानी कि मेन Master आप बोल सकते हैं। सो इसको जो है अगर आप ऑपरेट करते हैं, अगर ये Mixer है आपके पास अवेलेबल तो इसको अगर आप ऑपरेट करते हैं यानी कि डीजे में इस Mixer को यूज करते हैं तो इसका ये जो Master फेडर है इसको कभी भी फुल टेन यानी कि टेन परसेंट कभी भी इसको नहीं रखिएगा। जैसे क्या होता है कि आवाज़ इसका क्वालिटी जो है ख़राब हो जाता है, यानी कि फुल अगर कर देते हैं और यहाँ से भी अगर फुल कर देते हैं और यहाँ पे अगर हम बेस या फिर ट्रेबल ये सब इक्वलाइज करते हैं तो इसका आवाज़ जो है आपको फट जाएगा। सो इसको जो है आप कभी भी रखिए तो 90 डिग्री पे रखिए, यानी कि इतना पे आप रख सकते हैं जो कि टेन टेन डी का नीचे रख सकते हैं इस दोनों फेडर को। और उसके बाद इसको आप फुल कर सकते हैं, यानी कि कोई दिक्कत नहीं है। और फिर यहाँ से आप गेन भी यूज कर सकते हैं इस Mixer के साथ। सो आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से है। और ये जो आप देख रहे हैं फर्स्ट ये जो गेन है और ये जो आप देख रहे हैं एच एफ यानी कि ट्रेबल जो है छनकार बोलते हैं, क्योंकि ये जो है एच एफ का हाई फ्रिक्वेंसी है, ये एच एफ बढ़ा सकते हैं छनकार आवाज़ में। और ये जो आप देख रहे हैं एम एफ यानी कि मिड फ्रीक्वेंसी, जो कि आवाज़ आप मोटा या फिर पतला कर सकते हैं इस नॉब के साथ। और ये जो है लो फ्रीक्वेंसी है, जो कि आप देख सकते हैं एल एफ, जो कि सारे चैनल में एल एफ और एम एफ और एच एफ लिखा गया है और सब सेम ही होता है, बट एक चैनल को समझना होता है, बाकी सब प्रॉपर तरीके से सेम ही होता है। तो आप ये जो देख रहे हैं एल एफ, ये जो आप देख रहे हैं एल एफ, ये बेस में यूज कर सकते हैं, यानी कि बेस बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं इसके साथ। और ये जो आप देख रहे हैं ऑक्स वन ऑक्स टू, ये जो है आपको बाद में समझना होगा, इस पे आपको हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। जो कि आप ये देख रहे हैं ऑक्स सेंड का जो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, इसके साथ जो है ये जो नॉब देख रहे हैं ऑक्स वन और टू, इसके साथ जो है काम करता है, यानी कि कुछ अलग इसका इफेक्ट है इस नॉब का। सो आप ये जो देख रहे हैं ये पेन नॉब है, यानी कि एक अगर इस नॉब को आप एल तरफ कर देंगे तो आपका लेफ्ट चैनल का है जो फ्रीक्वेंसी यानी कि आवाज़ वो सिर्फ लेफ्ट चैनल का होगा। और अगर आप आर के साइड कर सक कर देंगे इस वॉल्यूम को यानी कि नॉब को, तो आपका राइट साइड का जो भी है वो यूज होगा। तो इसको प्रॉपर बीच में रखते हैं, यानी कि इसको हाफ हाफ यानी कि फिफ्टी बाई फिफ्टी रख सकते हैं, यानी कि बीच में। सो सारे नॉब जो है पेन का बीच में रहता है। और ये आप देख रहे हैं इसका म्यूट स्विच है, यानी कि अगर आपको कोई चैनल में प्रॉब्लम हो गया, अगर बाय the way इस चैनल में फॉल्ट हो गया या फिर हमिंग आ रहा है, तो इसके साथ आप म्यूट कर सकते हैं, यानी कि ये जो म्यूट का स्विच है आप म्यूट कर सकते हैं, जो कि चैनल ही पूरा बंद हो जाएगा।
और काफ़ी अच्छा फीचर्स है इस Mixer में और काफ़ी अच्छा क्वालिटी भी है। सो बात करें इसके पावर केबल की तो आप देख सकते हैं इस, इसका पावर देख रहे हैं इसका बैक साइड जो कि Mixer का, जो कि ये जो आप देख रहे हैं अर्थ है, यानी कि अर्थिंग, जो कि Mixer में कभी कभी हमिंग आता है तो ज़मीन के साथ, और इसको अगर आप ज़मीन के साथ टच कर सक कर दें तो आपका अर्थिंग जो है कम हो जाएगा, यानी कि हमिंग जो है कभी विदाउट अर्थिंग का भी हमिंग आता है तो इसके साथ आप अगर टच कर देंगे किसी वायर को तो हमिंग भी ख़त्म हो जाएगा। और ये है इसका पावर ऑन ऑफ स्विच, ये जो आप देख रहे हैं पावर ऑन ऑफ स्विच है। और ये है इसका फ्यूज जो केबल, जो कि कुछ इस प्रकार सा है इसका पावर केबल, आप देख सकते हैं। तो अगर कुछ और जानना है इस Mixer के बारे में तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दें। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरा न्यू वीडियो आए तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए।